दोस्तों आप भी डिली घुमने का प्लान बना रहें और एकदम सस्ते बजट में आप पूरा डिली घुमना चाहतें तो ये वीडियो आप लास्ति तक देखीए इस वीडियो में आपको डिली यातरा सी जूरी हर एक जानकारी जो है मिलने वाली है कि दिल्ली आप कैसे आ सकते हैं और दिल्ली में कौन-कौन सा जगह है जहां आप घूम सकते हैं और फिर दोस्तों दिल्ली में रुकने के लिए सबसे सस्ता जो है सबसे चिपेस्ट होटल आपके लिए कौन सा रहेगा और इसके साथ ही दोस्तों और भी बहुत सारी जानकारिया है जो कि आपको इस वीडियो के अंदर जो है वो मिलने वाली है बाकि एक चीज़ मैं आपको यहाँ पर पहले ही बता देता हूं दिल्ली यानि कि दिल्ली जब मैं गया था उसका पूरा वीडियो बनाया था और इस वीडियो आपको पूरी जानकारिया जो है दिल्ली यातरा से झुरी यहां दिल्ली दर्शन से जुरी जो है मिलने वाली है तो चलिए दोस्तों फटापट वीडियो को सुरू करते हैं उससे पहले एगर चैनल को सबस्क्राइब नहीं किए तौ सबस्क्राइब कर लिजी वी के दिन समझाई कि अगर माई जून में अगस्त यानि मार्स से ले कि और फिर आप सप्टमबर तक अगर जाते हैं तो फिर आपको दोस्तों गर्मी से परिसान हो जाएंगे सही से घूम भी नहीं पाएंगे क्योंकि गर्मी में जो है दिली का टेंपरेचर काफी जदा हाई रह अगर आपके पास खुद का बाइक है या फिर कार है या फिर बस की मदद से आप जो है दिली आ सकते हैं इसके बाद दोस्तों बाइट्रेन जो की सबसे एकदम सस्ता जो है पड़ेगा आपको दिली आने के लिए आप अपने सहर से कोई भी नजदी की एस्टेशन से दिली क ट्रेन का टिकट ले लीजी आप डिली आ जाईए इसके बाद है दोस्तों बाइप लाइट बाइप लेन की जरीए भी आप दिली आ सकते हैं आप अपने जो सहर में है एरपोर्ट होगा वहां से डायक्ट जो है न्यू दिली एरपोर्ट के लिए टिकट ले लीजिए फ्ला साथ सबसे सस्ता होटल लेगा जहां आराम सिक्दम रुख सकते हैं तो यहां पर दोस्तों देखे होटल की जो प्राइसिंग रेंज है न तो यहां पर प्राइस जो है हजार से चालू हो जाता है स्टार्टिंग होता है हजार से और हजार से आपको हजार बारासो ग्यारासो प बात कर रहा हूं भर बेट खाना आपको दोस्तों वह देर सो से 200 रुपे के अंदर मिल जाएगा दोस्तों आप जब भी दिल्ली आए तो दो चीज का ध्यान रखे एक तो दोस्तों जितना भी दिल्ली में घुमने वाला जगह है न सब के आसपास में दोस्तों मेट्रो एस्ट ऑटो वाले आपसे जह है देखेंगे कोई ज़नवी है अब उस्वे में गुमने के लिEZL ऐसे पैसा वशूल लाल किला के आसपास में मेट्रो एस्टेशन है जो कि लाल किला मेट्रो एस्टेशन है और यहां से लाल किला की दूरी सिर्फ एक किलो मीटर की है तो लाल किला मेट्रो एस्टेशन अगर आप आते हैं तो वहां आपको दोस्तो यह रिक्सा मिलेगी जो कि 10 रुपिय में आपक लाल किला तक फॉर देगी दोस्तो सोंबार के दिन जो है लाल किला बंद रहते हैं और यहां पर एक जयान कारी और देदू दिली जब भी घुमने आए तो आप सोंबार को ना है क्योंकि दोस्तो ब्लाकिला बंदी की रहता है व्यार्द से जो है बंद रहता है इस बज़े से दोस्तों आपको इस सीच का थोड़ा ध्यान रखना है अब यहां पर टाइमिंग की बात करेंगे तो लाल किला जो खुलने का टाइम है ना आठ बज़े से सामके छे बज़े तक है आप आराम से जा सकते हैं सुबह में आठ बज़े से सामक बब को एक भवे light and sound show का आयोजन किया जाता है यह गटे का होता है चाहे तो आप यह भी देख सकते हैं बहुत ही मजाएगा देखने में अगर पूरा लाल किला घूमने की बात करेंगे तो आपको करीब पूरा लाल किला अगर घूमना चाहते तो 3-4 घंटे का टाइम पट्री मार्केट में यहां पर आपको दोस्तों एलक्टोनिक्स के और फैसन के सभी समान जो है एकदम सस्ते दामों में मिल जाएंगे दोस्तों जामा मजजिस सब्ता के सभी दिन खुली रहती है और टाइमिंग की बात करेंगे तो सुबह साथ बज़े से साम के साथ बज़े तक आप जामा मजजित के अंदर जो है जा सकते हैं इंट्रिफ की दोस्तों एकदम फिरी है एक पैसा आपको यहां पर नहीं देना परेगा अब यहां पर सबसे जो फेमस दिल्ली का वह है इंडिया गेट बाद करेंगे तो कैंदरी सची वाले जो की इंडिया गेट के पास कि आधेह जाते हैं पर इंडिये घi डाते हैं जो कि दोस्तों देखने में काफी भव्य लगता हम में ही है नमर चार पे आता है जंतर मंतर दोस्तों जंतर मंतर के पास में राजीव चोक और पटेल चोक मेट्रो एस्टेशन है राजीव चोक मेट्रो एस्टेशन से बाहर निकलने के बाद आटो पकर कर आप जंतर मंतर पहुंच सकते हैं राजीब चोक से जंतर मंतर की दूरी जो है सिर्फ दो किलो मीटर की है और अगर आप पटेल चोक पर मेट्रो एस्टेशन पर जो है उतरते हैं तो वहां से जंतर मंतर आप पैदाली आ सकते हैं एक्दम जो है छेसो मीटर की दूरी पर है छेसो सभी कम मीटर की दूरी पर अग्षरधा मंदीर दुनिया का सबसे बरा मंदीर है अप्षरधा मंदीर जो है 86,342 वर्गफूट के एडिया में फैला हुआ है इस मंदिर के अंदर 20,000 से भी अधिक मूर्तिया है अक्षरदाम मंदिर के निकट जो है अक्षरदाम मेट्रो स्टेशन है और वहां से आप पैदली चलकर अक्षरदाम मंदिर के अंदर जा सकते हैं अक्षरदाम मंदिर आप बस और ओटो से भी आ सकते हैं वहीं अगर इंटरिफी और टाइमिंग की बात करें तो यह मंदिर भागतों के लिए सब्ता के सबी दिन खुला वार रहता है टाइमिंग जो है सुबह आठ बजे से सामके साथ बजे तक रहता है मंदिर में परवेश एकदम निसुल्ख है आपको एक भी पैसा नहीं देना परेगा हाँ अक्षरदा मंदिर के अंदर आप मॉबाइल और केमरा लेकर नहीं जा सकते गेट पर ही आपको सब कुछ जमा करना पर सकता है नमर छे पर आता है लोटस टेंपल जिसको दोस्त कमल मंदिर भी बोलते हैं लोटस टेंपल आप बस, ओटो और अपनी प्रसनल बाइक कार से आ सकते हैं वही अगर नियर बाइ मेटरो स्टेशन की बात करें तो लोटस टेंपल के नजदीक कालकाजी मेटरो स्टेशन है इस मेटरो स्टेशन से सिर्फ 15-100 मीटर की दूरी पर लोटस टेमपल इस्तित है लोटस टेमपल जुह सोंबार के दिन बंद रहता है इंट्री भी यहाँ पर यह नहीं लगता है परवेस में जुह है आप अंदर अराम से पिर में जा सकते हैं Lotus Temple के पास में ही कालकाजी मंदीर है चाहे तो आप वहाँ भी जाकर दर्सन कर सकते काफी प्राचीन मंदीर है अब दुस्तो नमर साथ पी आता हुमायू का मकबरा हुमायू का मकबरा निजदामुदिन रेलवे स्टेशन से 30 किलोमीटर की दूरी पर इस्टेशन के बाहर आप ओटो और बस के जरिये जो है हुमायू के मकबरे तक पहुंच सकते हैं यह मकबरा सराई काले खाँ बस के डिपो के काफी जो है निकट में इस्टी थे अगर नियर बाइ मेट्रो इस्टेशन की बात करें तो वायलेट लाइन पर जवहारला नेरू मेट्रो इस्टेशन है और दोस्तों टाइमिंग की बात करेंगे और इंट्रिफी की हुमायू का मकबरा सब्ता के सबी दिन खुला वर रहता है भारतिय परियटकों के लिए हिमायू के मकबरे के लिए परवेश टीकर पचास रुपे का है अगर दोस्तों बच्चे के लिए एकदम फिरी है अगर पंदरा साल से कम के बच्चे हैं चोटे हैं तो आप बच्चे को फिरी में ले जा सकते हैं हिमायू का मगबरा जो है सुब्व 8 बजे से साम के 6 बजे तक खुला रहता है हिमायू के मगबरे से सिर्फ जो है वो चंद मतलब 10 मीटर की दूरी पे सुन्दर नर्सरी है जिसके अंदर आप हरे भरे पेर पोधे से सजा पराकेटिक का मनमुहक नजर आ जो है आपको वहाँ पर देखने को मिलेगा तो यहां भी आप आराम से जा सकते हैं हाँ यहां पर सुन्दर नर्सरी जाने के लिए आपको 50 रुपया जो है वो पेक करना पड़ेगा नम्मर 8 पर आते हैं राजगाट यहां राष्ट पिता महत्मा गांदी जी का समाधी अस्तल है राजगाट पर निरबाय मेट्रो एस्टेशन जो है वो न्यू देली मेट्रो एस्टेशन है राजगाट के अंदर परवेश करने के लिए इसी भी तरह का कोई भी इंट्रिफीन नहीं लगता है और दोस्तों जब आप राजगाट जाएंगे ने तो उसी केंपस के अंदर आप जाएंगे कुटूब मिनार दिली के महरोली एरिये में इस्टीत इड से बनी विष्ट के सबसे उची मिनार है कुटूब मिनार आप बस ओटो और मेट्रो से के जरिये जो है आ सकते हैं कुटूब मिनार मेट्रो एस्टेशन जो की कुटूब मिनार का सबसे निकरतम मेट्रो एस्टेश बात करेंगे तो दोस्तों पर परसन यहां पर आप अगर इंडियन है तो 40 रुप्य आपको लगेगा अब दोस्तों इस लिस्ट में नम्मर टैन पर आता है दिली का चिरिया घर दोस्तों दिली जुके नियरवाइ मेट्रो एस्टेशन की बात करें तो प्रगरती मैदान मेट् घर जाके लुक्त जो है वहाँ का उठा सकते हैं वहीं अगर दोस्तों टिकट प्राइस की बात करेंगे तो यहां पर दोस्तों ठीकर जो हैई वर पर परसन 80-100 रुपए की बीच में आपको लगेगा टिकट का प्राइस हमेशा जो है चंज होते रहता है अगर दोस्तों को बच्चा है तो फिर 40 उर्पे आपको पे करना परेगा इसके अलाबा दोस्तो दिली में और भी कई सारे घूमने की जगह हैं जैसे दोस्तो सरोजिनी नगर मार्केट है काफी फेमस मार्केट है चांदनी चोक दोकी दोस्तो सबसे पूराना मार्केट है दिली का नेशनल म्यू का जो बजट की बात करें दोस्तो आप पूरा दिली जो है तीन दिन में घूम सकते है है घुआ सकते हैं दो लोग जो है आप आप आपके उपर है कि कितना है खरचा करते हैं वह सब आपके उपर है और नॉर्मली तो अगर दिल्ली टूर से जूरे आपके मन में कोई और सवाल है तो दोस्तों आप मुझसे कमेंट करके जरूर पूछे बाकी उम्मीद करता हूँ या वीडियो या जानकारी आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक सेयर करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में तब तक के लिए हिंद वह अन्दे मात्रम